जय हिंद दोस्तों, हम HCF and LCM के बारे में पढ़ रहे थे। इसके हम चार पार्ट इससे पहले कंप्लीट पढ़ चुके हैं। आज हम इस वीडियो में पार्ट पाँच पढ़ेंगे, जिसमें आगे के क्वेश्चनों को हम सॉल्व करेंगे। इससे एक पार्ट और आएगा नेक्स्ट, उसमें हमारा ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। और इससे पहले वाली वीडियोज़ आपने नहीं देखी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट की लिंक है, वहाँ से आप देख सकते हैं। दोस्तों बीच में कुछ गैप हो गए हैं जिसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहूँगा, लेकिन अब मैं कोशिश करूँगा बिल्कुल भी गैप ना हो। चलिए हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन को। यदि अभी तक वीडियो को लाइक शेयर नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए यहाँ पे वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है, ठीक है, जिसे पाँच हज़ार आठ सौ चौंतीस में से घटाने पर प्राप्त संख्या बीस, अट्ठाईस, बत्तीस तथा पैंतीस में से प्रत्येक से पूर्णतः विभक्त हो। अब ध्यान देना इस क्वेश्चन की लैंग्वेज से हमें इसमें बड़ी से बड़ी वो संख्या बताना है कौन सी है जिसे इसमें से घटा दें, है ना, बड़ी से बड़ी संख्या इसमें से घटा दें तो जो संख्या आएगी वो बीस, अट्ठाईस, बत्तीस और पैंतीस से प्रत्येक से पूर्णतः विभक्त होगी। अब ऐसे देखना, जब बड़ी से बड़ी संख्या इसमें से घटाएंगे तो छोटी से छोटी संख्या मिलेगी जो कि कैसी बीस, अट्ठाईस, बत्तीस, पैंतीस से विभाजित होगी। तो छोटी से छोटी संख्या और इन सभी से विभाजित हो, तो इसके लिए हमें इन सब का क्या निकालना पड़ेगा, एलसीएम। बस क्वेश्चन की लैंग्वेज आप समझ जाएंगे तो आपसे बन जाएगा। तो सबसे पहले आप निकालेंगे बीस, अट्ठाईस, बत्तीस और पैंतीस का एलसीएम। ध्यान से समझना, यहाँ पे दो से भाग लगाएंगे दस आएगा, इसमें लगाएंगे चौदह, इसमें लगाएंगे सोलह और पैंतीस में नहीं जाएगा, ठीक है। दो से लगाते हैं, दो पाँच दस, दो सात चौदह, दो आठ सोलह और पैंतीस। अब दो से फिर लग जाएगा पाँच सात, और चलिए यहाँ पे देखिए आठ अकेले ही दिख रहा है ना ऐसा, इसमें भाग नहीं जा रहा। आप, आप डायरेक्ट लगाना भी सीख जाइए, हम आठ से भी लगा लें। बाकी आ, सरल तरीका तो क्या है, आप छोटे से छोटे से पहले भाग लगाएं। आठ से सिर्फ इसमें ही जाएगा, यानी कि जब कॉमन किसी में और ना बचे तो बड़ी संख्या को आप लिख सकते हैं ना, आठ एकम आठ और पैंतीस। अब देखें हम पाँच से लगा दें, पाँच सात एक, पाँच सात पैंतीस। अब दो जगह सात दिख रहा है, यानी कि सात से लगेगा, ठीक है। अब इनका मल्टीप्लाई करें, पाँच सात पैंतीस, ठीक है, और जो आपको सरल लगे वैसा कर लें। और आठ दून सोलह, सोलह दून बत्तीस, पैंतीस गुणा बत्तीस, इनका गुणा कर लीजिए, दो पाँच दस, सोलह एक, दो तीन छः और एक सात, तीन से करेंगे तीन पाँच पंद्रह, सोलह एक, तीन तीन नौ और एक दस, यहाँ पे ज़ीरो सात पाँच बारह, सोलह एक और एक। अब देखिए एलसीएम कितना मिला दोस्तों, यहाँ से हमें मिला एलसीएम ग्यारह सौ बीस। जो एलसीएम आया, यानी कि एलसीएम क्या होता है, छोटी से छोटी संख्या है ना, जो कि बीस, अट्ठाईस, बत्तीस और पैंतीस से पूरी तरह विभाजित हो जाएगी, ठीक है।
इनका एलसीएम। अब क्वेश्चन पूछ रहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिसे इसमें से घटा दें, इसमें से, है ना, तो प्राप्त संख्या बीस, अट्ठाईस, बत्तीस, पैंतीस में से विभाजित हो जाए। तो इसमें से बड़ी से बड़ी संख्या बताना है। तो इसमें देखिए छोटी से छोटी संख्या निकाल ली, इससे यदि छोटी से छोटी संख्या घटा दें तो वो बड़ी से बड़ी संख्या में मिल जाएगी। समझना ध्यान से, है ना। अभी मैं आपको उल्टा भी समझाऊंगा जिससे क्लियर हो जाए। हमने जो क्वेश्चन है इसमें से घटाने की बात करा, छोटी से छोटी संख्या घटा रहे हैं, छोटी से छोटी क्या एलसीएम, ठीक है। तो इसको घटाएं कितना आएगा, चार, तेरह, तीन में से दो जाएंगे एक, सात और एक, चार हज़ार सात सौ चौदह, ये हमारा आंसर होगा। लेकिन मैं आपको थोड़ा सा और समझाता हूँ। अब यहाँ से समझिएगा, क्वेश्चन कह रहा है वह बड़ी से बड़ी संख्या, तो हमने क्या करा, जो इससे घटाए, तो इससे हमने छोटी से छोटी संख्या घटा दी। जब कोई संख्या से छोटी से छोटी संख्या घटाएंगे तो बड़ी से बड़ी संख्या मिलेगी, तो बड़ी से बड़ी आंसर है। अब और आगे भी मैं फिर से समझाता हूँ, इसमें से घटाने पर प्राप्त संख्या इतने इतने में से प्रत्येक से पूर्णतः विभक्त हो जाए, यानी कि जो आंसर आया ना चार हज़ार सात सौ चौदह, ये बड़ी से बड़ी संख्या आई है, इसको यदि इससे घटाएं तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा एलसीएम जो ग्यारह सौ बीस, जो कि इन सभी से पूर्णतः विभक्त होगा। तो बस आपको क्या करना है कि इन क्वेश्चनों की जितनी प्रैक्टिस करेंगे तो क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ आएगी। देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज समझ आ जाती है तो हम आसानी से क्वेश्चनों को सॉल्व कर पाते हैं ना। मेन है क्वेश्चन की लैंग्वेज समझना। तो जब भी अब इस तरीके का प्रश्न आपके सामने आएगा तो आपके माइंड में क्लिक होना चाहिए कि किस तरीके से सॉल्व करना है। इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ प्रैक्टिस ज़रूर करना। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो बारह, पंद्रह, अठारह, सत्ताईस में से प्रत्येक से पूर्णतः विभक्त हो। चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या की बात कर रहा है जो कि किससे विभाजित हो, बारह, पंद्रह, अठारह, सत्ताईस, इन सभी से विभाजित हो। तो पहले चार अंक की बड़ी से बड़ी संख्या चार बार नौ आ जाएंगे, ठीक है। यानी कि देखिए चार अंक किससे बड़ी संख्या हो सकती है क्या, नहीं हो सकती, ठीक है। अब पहले हमें यहीं पे समझें, इसमें यदि हम कुछ भी जोड़ते हैं, एक भी जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, चार से पाँच अंक हो जाएंगे। एक जोड़ेंगे नौ और एक दस, दस के जीरो हासिल आई एक, फिर यहाँ पे दस जीरो हासिल आई एक, दस जीरो हासिल आई एक और यहाँ पे दस, तो चार से पाँच हज़ार हो जाएंगे, है ना। नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, यहाँ पे दस हज़ार आ जाएंगे। और एक घटाते भी है तो फिर चार के चार अंक आएंगे। इसका मतलब क्या है कि चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या में हम कुछ जोड़ नहीं सकते, इसमें घटा सकते हैं। यहाँ से इतना हमें कंफर्म हो गया। अब आपको क्या करना है, जो कि इनसे भी विभाजित हो, तो जिनसे विभाजित हो उनका एलसीएम भी निकालना है।
ठीक है, बस ऐसे ही जैसे क्वेश्चन आप पढ़ते जाएंगे और आपके जो पैटर्न है वो समझ आते जाएगा ना, जो लैंग्वेज है क्वेश्चन की किस तरीके से सॉल्व करना है। यहाँ पे सबसे पहले दो से भाग लगाएं, दो छः बारह, पंद्रह, दो नौ अठारह और यहाँ पे सत्ताईस। फिर दो से दो तीन छः, पंद्रह में नहीं जाएगा, नौ में नहीं जाएगा और सत्ताईस। अब हमें दिख रहा है तीन से जाएगा, तीन एकम तीन, तीन पाँच पंद्रह, तीन तीन नौ और तीन नौ सत्ताईस। तीन से एक पाँच, तीन एकम तीन और तीन तीन नौ। अब यहाँ पे एक तीन और पाँच दिख रहा है, इनसे ही जाएगा, है ना। इनका मल्टीप्लाई करें, तीन पाँच पंद्रह, पंद्रह उनतीस, पंद्रह पैंतालीस, पैंतालीस दूनी नब्बे, नब्बे दूनी एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी तिया आठ दूनी छत्तीस, आठ अड़तीस चौवन, यानी कि एलसीएम आ जाएगा कितना आएगा दोस्तों, पाँच सौ चालीस। इतनी बात क्लियर है। अब जो एलसीएम आया इसका हमें क्या करना है, इससे चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या में भाग लगाना है और शेषफल निकालना है, है ना। जो शेषफल आएगा उससे इस संख्या से घटाना है ना, क्योंकि जोड़ सकते नहीं, हमने पहले ही देख लिया, तो घटाएंगे वही आंसर होगा। पाँच सौ चालीस से नौ सौ निन्यानवे में दो बार करेंगे तो कितना होगा, दस सौ अस्सी, ज़्यादा हो जाएगा एक ही बार। पाँच सौ चालीस कितना बचेगा, नौ पाँच चार, ठीक है, उतारे नौ। अब यहाँ पे देखें हम नौ पाँच पैंतालीस होंगे, नौ से जाएगा क्या, नौ से यहाँ पे ज़ीरो, ठीक है, नौ से करेंगे नौ चौके छत्तीस, असल आएगी तीन, नौ पाँच पैंतालीस, तीन अड़तालीस, ज़्यादा हो जाएगा। आठ से आठ पाँच चालीस, तो यहाँ पे देखें आठ चौके बत्तीस, तीन आई हासिल, आठ पाँच चालीस, तीन तिरतालीस, ठीक है, आठ से लगाएं, है ना, तो आठ से लगाएं ज़ीरो, आठ चौके बत्तीस, हासिल आई तीन, आठ पाँच चालीस, तीन तिरतालीस, इससे ज़्यादा नहीं होगा, नौ बचेगा। यहाँ पे कितना बचा, आ, सात बचा, और यहाँ पे कितना बचा, दो, कुछ नहीं। शेषफल कितना आया, दो सौ उन्यासी। अब जो शेषफल आएगा उसको घटाना है ना, पहले ही देख चुके घटाना क्यों है, क्योंकि हमें चार अंक की बड़ी से बड़ी संख्या बताना है, तो इससे हम जो शेषफल आएगा इसको घटा देंगे, ज़ीरो दो सात नौ, तो आपका आंसर आ गया नौ हज़ार सात सौ बीस, तो नौ हज़ार सात सौ बीस बी ऑप्शन, ठीक है। समझ में आया, यहाँ तक कोई परेशानी है नहीं है? चलिए वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब आगे क्वेश्चन समझते हैं।
चलिए नेक्स्ट प्रश्न समझते हैं। तीन अंकों की वह बड़ी से बड़ी संख्या है ना, कौन सी होगी जिसे छः नौ बारह में से प्रत्येक से भाग दें तो प्रत्येक दशा में तीन शेष बचे। अब यहाँ पे शेष बचा रहा है कितना, तीन, ठीक है। अब बात को समझना, तीन अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी होगी, तीन बार नौ, है ना। अब इससे देखिए हम यहाँ पे समझते हैं कि जोड़ना है घटाना है, एक प्लस भी करते हैं इसमें कुछ भी तो चार अंक हो जाएंगे, इसका मतलब क्या प्लस कुछ भी नहीं करना है, माइनस करना है, है ना। तो माइनस क्या करना है, जो एलसीएम लेना है छः नौ बारह का, है ना। तो पहले एलसीएम लीजिए ना, इससे क्या पूरी तरह विभाजित हो और तीन शेष बचे, दो से भाग लगाए दो तीन छः नौ और छः, फिर दो से जाएगा तीन नौ और दो तीन छः, अब तीन से और जाएगा तीन एकम तीन, तीन तीन नौ, तीन एकम तीन और तीन, तीन तीन नौ, नौ दूनी अठारह, ठीक है, अठारह दूनी छत्तीस, ठीक है, सही है ना। एक बार चेक करता हूँ, दो तीन छः नौ, दो छः बारह और दो से जाएंगे यहाँ पे दो तीन छः, तीन छः तीन, तीन तीन नौ तीन और तीन छः, तीन तीन नौ, नौ दो अठारह, अठारह दूनी छत्तीस। तो एलसीएम कितना आया यहाँ पर, छत्तीस आया, ठीक है। अब एलसीएम का क्या करते हैं हम, इसमें जो बड़ी से बड़ी संख्या है इसमें भाग लगाते हैं और शेषफल निकालेंगे। छत्तीस दूनी बहत्तर, कितना बचेगा यहाँ पे सात और दो, उतारे यहाँ पे कितने नौ। तो अब पढ़िए पहाड़ा, नौ दो अठारह, नौ तीन सत्ताईस, नौ से पढ़े तो नौ का इसमें गुणा करेंगे तो ज़्यादा आएगा ना, नौ छः चौवन, पाँच हासिल जुड़ जाएगी सत्ताईस में। आठ से करेंगे आठ छः अड़तालीस, ठीक है, आठ और चार आई हासिल, आठ तीन चौबीस और चार कितने हो जाएंगे अट्ठाईस, ये भी ज़्यादा हो गया, सात बार आ, सात छः बयालीस हसलाई चार, सात तीन इक्कीस और चार पच्चीस, ठीक है, सात बचा दो बचा कुछ नहीं, यानी शेषफल कितना बचा सत्ताईस। क्वेश्चन कह रहा है कि इनसे तो पूरी तरह भाग चला जाए लेकिन तीन शेष बच जाए। तो अभी तक सिर्फ हम भाग जाने की प्रोसेस देख रहे थे, तो इसमें क्या कर रहे थे, बड़ी से बड़ी संख्या से जो शेषफल इसको घटा दे रहे थे पहले, तो घटाएं तो कितना आएगा दो सात और नौ इतना आएगा, लेकिन हमें तीन शेष भी बचाना है, तो शेष बचाना है तो इसमें क्या कर दें प्लस तीन कर दें, ठीक है, कितना पाँच सात और नौ, आंसर आ गया हमारा नौ सौ पचहत्तर। तो संख्या कितनी होगी दोस्तों, नौ सौ पचहत्तर होगी। यहाँ तक कोई समस्या है?
मज़ा आ रहा है। देखिए अब कुछ दिन में मैं आपको एक अच्छी न्यूज़ बता दूं यहाँ पर, न्यूज़ क्या बता दूं, आपको पता होगा लाइव क्लास में आप जुड़े होंगे तो जल्दी हमारा लैपटॉप आने वाला है, है ना। पता नहीं आप वीडियो को कब देख रहे होंगे, कुछ बच्चे बाद में भी इस वीडियो को देखेंगे, लेकिन जो अभी देख रहे हैं उनके लिए मैं बता दूं कि जल्दी हमारा एक अच्छा लैपटॉप आने वाला है, जिससे कि हमारी क्लासेस थोड़ी सी और समय पर आ, काम हो पाएगा ना, क्योंकि एडिटिंग वगैरह, लाइव आना और कई सारे काम ऐसे होते हैं जो बिना लैपटॉप के नहीं हो पाते, है ना। तो चलिए, आप लोगों का प्यार है, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं क्वेश्चन को। वह बड़ी से बड़ी संख्या, देखिए बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे, अब यहाँ पे पैटर्न चेंज है, थोड़ा ध्यान देना है ना, और क्वेश्चन पूछा जाता है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन ले सकते हैं इस तरीके के प्रश्न को। वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे, लैंग्वेज समझना, मैं फिर से समझाता हूँ ना, वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे, है ना, यानी कि जिससे, जिससे का मतलब उससे, यानी कोई संख्या है जिससे सोलह सौ सत्तावन और दो हज़ार सैंतीस को भाग दिए जाने पर क्रमशः छः और पाँच शेष बचे। लैंग्वेज समझ में आ गई है, यानी ऐसी कोई बड़ी से बड़ी संख्या है जिससे हम सोलह सौ सत्तावन और दो हज़ार सैंतीस में भाग लगाएं, तो इसमें भाग लगाएंगे तो छः शेष बच रहा है और इसमें भाग लगा रहा है तो पाँच शेष बच रहा है। अब इस तरीके के प्रश्न में हम क्या निकालते हैं, HCF निकालते हैं, ठीक है। HCF यानी कि महत्तम समावर्त। अभी तक LCM निकालते आए हैं। और इसमें एक चीज़ और, जब यहाँ पे आया ना छः और पाँच शेष बचे, तो जब HCF निकालते हैं तो जो भी शेष बचता है इसको पहले ही माइनस कर देते हैं। तो सोलह सौ सत्तावन से छः माइनस कर देंगे पहले ही, और दो हज़ार सैंतीस से पाँच पहले ही माइनस कर देंगे। कितना है यहाँ पर, एक पाँच छः एक, और यहाँ पे दो तीन। तो अब नई संख्या हमारी इतनी हो गई। अब जो नई संख्या इनका HCF अकेले निकाल दिया। HCF कैसे निकालते हैं, बड़ी संख्या में हम छोटी संख्या से इस तरीके से भाग लगाते हैं जब तक शेषफल शून्य न मिल जाए। हम पहले भी समझ चुके हैं पार्ट वन में HCF LCM निकालना बेसिक मैं आपको फर्स्ट पार्ट में समझा देता हूँ ना। एक बार जाएगा इसमें भाग, कितना बचा एक, तेरह में से पाँच जाएंगे कितने बचेंगे, तेरह में से पाँच घटाएंगे आप तीन वो गए और दो और घटाएंगे आठ बचेंगे। यहाँ पे कितना बचेगा नौ, नौ में से छः जाएंगे तीन, ठीक है। ये कितना दे ही दिया तीन सौ इक्यासी। अब इससे किसमें लगाएंगे, अगेन भाजक में लगाते हैं।
ठीक है, भाजक में लगाएं तो देखिए कितनी बार जाएगा यहाँ पे, छः बार में अठारह हो जाएगा, पाँच बार में पंद्रह, पाँच बार एक बार चेक करते हैं, साइड में चेक कर लें, पाँच बार में जा रहा है क्या, पाँच एकम पाँच, पाँच अट्ठे चालीस, चार पाँच तीन पंद्रह और चार बीस, नहीं जाएगा, ज़्यादा होगा। चार बार में चार तीन बारह, देखिए यहाँ पे चार आठ बत्तीस हो जाएगा, सिलाई तीन, चार तीन बारह और तीन सोलह। एक बार चेक करते हैं, है ना, किससे कर रहे हैं हम, चार से, चार एकम चार, चार आठ बत्तीस, सिलाई तीन, चार तीन बारह और तीन पंद्रह, ठीक है, चार से चला जाएगा। कितना आएगा, पंद्रह सौ चौबीस। ग्यारह में से चार जाएंगे कितना बचेगा, सात, चार से दो जाएंगे दो, और यहाँ पे छः में से पाँच जाएंगे एक। अब एक सौ सत्ताईस से इसमें लगाएंगे, किसमें, तीन सौ इक्यासी में। इसमें कितनी बार जाएगा, हाँ तीन से देखें, तीन से आ, या तीन एक सौ सत्ताईस, बारह दूनी चौबीस, बारह छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, बारह छत्तीस, लगभग तीन से देखते हैं, तीस सात इक्कीस, सिलाई दो, तीन दूनी छः, दो आठ, तीन एकम तीन, यानी कि तीन बार पूरा ही चला जाएगा ना, तीन सौ इक्यासी। जब पूरा चला जाता है तो जो अंतिम भाजक हमारा आता है वो हमारा क्या होता है, HCF. तो अंतिम भाजक एक सौ सत्ताईस है, तो ये क्या है हमारा HCF है, तो इसमें हमें HCF ही निकालना थी, बात समझ आई। तो एक सौ सत्ताईस आंसर है आपका ये। देखिए इसमें क्या कहा था कि बड़ी से बड़ी संख्या जिससे इसमें और इसमें भाग लगाएं तो छः और पाँच क्रमशः शेष बचें, तो शेष को मैंने पहले ही घटा दिया, जो संख्या आई उसका HCF निकाल दिया, तो हमारा आंसर आ गया। यहाँ तक कोई समस्या है नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अभी आपके पास समय है तो धीरे धीरे भी आप मैथ्स को पढ़ेंगे तो आप बहुत बेहतर हो पाएंगे। और मैथ्स एक ऐसा विषय है जो सबसे ज़्यादा परेशान करता है परीक्षा में, है ना। यदि आपके मैथ्स में बेहतर नंबर आ जाते हैं तो अन्य विषय में आप अच्छे से पढ़कर नंबर ला ले भी आते हैं, लेकिन मैथ्स में अच्छे नंबर आने से आपका सिलेक्शन बिल्कुल चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं, है ना। तो इसलिए इसको अच्छे से पढ़िएगा। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। चलिए अब नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। वह बड़ी वह कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जिसके द्वारा तीन हज़ार छब्बीस तथा पाँच हज़ार तिरपन को भाग दें तो क्रमशः ग्यारह और तेरह शेष बचे। देखिए इस टाइप के प्रश्न अभी हमने सॉल्व की है कि कौन सी सबसे बड़ी ऐसी संख्या है जिसके द्वारा इसमें भाग दें और इसमें भाग दें तो क्रमशः ग्यारह और तेरह शेष बचे, है ना। तो ऐसी कंडीशन हम क्या निकालते हैं, HCF निकालते हैं ना, यानी कि बड़ी से बड़ी कोई संख्या निकालना हो जिसके द्वारा इनमें भाग लगाना हो तो उस कंडीशन में हम HCF निकालते हैं। और शेष यहाँ पे ग्यारह और तेरह बच रहे हैं तो हम पहले ही जो शेष है इसको माइनस कर देते हैं, इससे ग्यारह माइनस कर दें और पाँच हज़ार तिरपन से कितना माइनस कर दें, तेरह माइनस कर दें।
कितना आएगा? पाँच एक ज़ीरो एक, तीन हज़ार पंद्रह। इससे करेंगे ज़ीरो चार ज़ीरो पाँच, पाँच हज़ार चालीस। इनका क्या निकालना है? बस HCF. तो HCF कैसे निकालते हैं? बड़ी संख्या में छोटी संख्या का भाग लगाते हैं, ठीक है। तो दो बार में ज़्यादा हो जाए, एक ही बार। दस से पाँच जाएंगे पाँच, तीन से एक जाएगा दो, ज़ीरो, और पाँच से तीन जाएंगे दो। अब दो हज़ार पच्चीस का किस में लगाएंगे? अगेन भाजक में। कब तक लगाते हैं? जब तक शेषफल शून्य ना मिल जाए। तो एक बार फिर जाएगा ज़ीरो, ग्यारह से दो जाएंगे नौ, और यहाँ पे नौ बचेगा, ठीक है। इतना ही है ना, कोई समस्या? चलिए अब नौ सौ नब्बे में को किस में भाग लगाएंगे? अगेन भाजक में। भाजक कितना है? दो हज़ार पच्चीस। दो बार कर दें, दो बार ज़्यादा तो नहीं हो जाएगा। चलिए दो बार ट्राई करते हैं। नौ दूनी अठारह, दो बार जाना चाहिए। जीरो, नौ दूनी अठारह, हसलाई एक, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, चला गया। पाँच बचे, बारह में से आठ गए चार बचे, और यहाँ पे नौ में से नौ गई कुछ नहीं, और यहाँ पे कुछ नहीं। अब पैंतालीस से किस में लगाएंगे? नौ सौ नब्बे में। इस प्रकार से लगाते जाते हैं और भाग सरल होता है ना, इस तरीके का जब भी प्रश्न आता है। तो पैंतालीस से इसमें लगाएंगे, पैंतालीस दूनी नब्बे, नौ बचे ज़ीरो, फिर से पैंतालीस दूनी नब्बे, पूरा पूरा भाग लग गया। यानी अंतिम भाजक कितना आया आपके पास? पैंतालीस। तो जो आपका अंतिम भाजक आएगा, ठीक है, तो वही आपका क्या होगा? HCF होगा। तो HCF कितना? पैंतालीस। तो यहाँ पे पैंतालीस आपका आंसर हो गया, कोई समस्या नहीं है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखिए जब अन्य बच्चे अभी क्लासेस नहीं कर रहे हैं तो आपको कहीं ना कहीं एक फ़ायदा ये है कि आप उनसे बेहतर होते जा रहे हैं ना, क्योंकि जब नोटिफिकेशन आ जाएगा पटवारी का तब से वो पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, तब तक आप लगभग मैथ्स को तो कंप्लीट पढ़ ही चुके होंगे और भी विषय को पढ़ चुके होंगे, और जब नोटिफिकेशन आएगा तब आपके पास पर्याप्त तो समय मिल जाएगा कि आप रिवाइज़ भी कर पाएँ और अच्छे से प्रैक्टिस भी लगा पाएँ, है ना। इसलिए आप स्ट्रेटजी अच्छे से बना के और रेगुलर पढ़ाई करते रहिए और बाकी अपना एंजॉय भी करते रहिए ना। ऐसा मत करिएगा पढ़ाई पढ़ाई के चक्कर में इतना स्ट्रेस ले ले कि आपको आगे और कुछ दिखाई ना दे। स्ट्रेस बिल्कुल नहीं लेना, अभी आपके सामने जो है उस पर काम करना है। लाइफ कब कहाँ से क्या मोड़ ले ले हमें नहीं पता होता है दोस्तों, इसलिए मैं अपने खुद के एक्सपीरियंस से कह रहा हूँ, बस हमारे सामने जो काम है उसको हम करते जाएँ, है ना। लाइफ भी एक देखिए एक क्या है कि एक आप इसको ऐसा कह सकते हैं कि कई सारे इसमें पार्ट हैं, है ना। इसको पार करना है तो अगली प्रोसेस होने लगी, उसको पार करें तो अगली प्रोसेस होने लगी। इसलिए बस आपके सामने फ़िलहाल जो है उसको पूरी शिद्दत जी जान से करें, सक्सेस तो मिलेगी मिलेगी, आप बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहेंगे और हैप्पी भी रहेंगे, है ना। और जब आप तैयारी करते हैं तो मैंने हर वीडियोस में भी कहता हूँ, हर वीडियोस में तो नहीं, मतलब बहुत सारी वीडियोस में कि आप बहुत कुछ सीखते हैं, आपको परीक्षा बहुत कुछ सिखाती भी है। लाइफ में आप बिजनेस करेंगे, कुछ भी करेंगे, नौकरी के लिए हम पूरी जी जान लगा देंगे ना, नौकरी मिलेगी, हम मान के चलते बिल्कुल मिलेगी। यदि इन केस एक परसेंट नहीं भी मिलती है तो भी बिल्कुल टेंशन नहीं करना है दोस्तों, है ना। लाइफ में आप सक्सेस होंगे ही होंगे, बस डीमोटिवेट मत होना, ठीक है। चलिए बहुत भाषण हो गया, अब आगे हम पढ़ाई करते हैं। वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जो एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़सठ, दो सौ दस और तीन सौ पंद्रह में से प्रत्येक को पूर्णतः विभक्त कर दे। अब यहाँ पे हम समझने वाली बात है कि बड़ी से बड़ी हमें संख्या बताना है जो कि एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़सठ, दो सौ दस, तीन सौ पंद्रह में से प्रत्येक को पूरी तरह विभाजित कर दे। तो जब भी हम ऐसा कहते हैं कि बड़ी से बड़ी संख्या और जो दी गई संख्याओं को पूरी तरह विभाजित कर दे, तो उस कंडीशन में हम HCF निकालते हैं, है ना। चलिए इन सभी का HCF कैसे निकालेंगे, इनमें मैं यहीं से बताता हूँ कि देखिए चार संख्या है तो सबसे बड़ी संख्या हम उससे छोटी से भाग लगाएंगे। सबसे बड़ी तीन सौ पंद्रह है तो तीन सौ पंद्रह में भाग किससे लगाएंगे, दो सौ दस से। एक बार जाएगा, पाँच बचा, यहाँ पे ज़ीरो एक, एक सौ पाँच। अब एक सौ पाँच का अगेन भाजक में लगाएंगे जब तक यहाँ पे शेषफल शून्य ना मिल जाए। आ, दो बार जाएगा, पाँच दूनी दस, असलाई एक, तो कितना हो जाएगा, दो बार में पूरा पूरा लग गया। यहाँ पे अंतिम भाजक कितना मिला, एक सौ पाँच। अब इसको लेना है और दो संख्या तो हम इन दोनों को ले चुके हैं, है ना। अब इनमें से बड़ी संख्या कौन सी, एक सौ अड़सठ। अब नेक्स्ट संख्या को और अंतिम भाजक को लेंगे, एक सौ अड़सठ, अंतिम भाजक कितना, एक सौ पाँच। इन दोनों में देखेंगे अंतिम भाजक और नेक्स्ट संख्या में जो छोटा होगा उससे भाग लगाएंगे, तो भाजक ही छोटा है तो इसमें देखिए दो बार में तो ज़्यादा होगा ही, एक बार, तीन बचा छः और तिरसठ, तिरसठ का गेन एक सौ पाँच में लगाएंगे तो कितनी बार, दो बार लगा लें, छः दूनी बार ज़्यादा हो जाएगा एक ही बार, तो कितना बचेगा यहाँ पे दो, और यहाँ पे दस से छः गए चार, बयालीस का तिरसठ में लगाएंगे एक बार, कितना बचा एक और यहाँ पे दो। अब इस इक्कीस का अगेन भाजक में इक्कीस दूनी बयालीस, तो यहाँ पे हमें क्या मिल गया कि अंतिम, देखिए शेषफल शून्य शून्य आ गया तो अंतिम भाजक मिला इक्कीस। अब इन तीन संख्याओं को ले चुके हैं, सिर्फ एक संख्या बच गई एक सौ सैंतालीस। एक सौ सैंतालीस और अंतिम भाजक इक्कीस, इन दोनों को लेंगे तो अंतिम भाजक छोटा है तो इससे एक सौ सैंतालीस में भाग लगाएंगे। बात तो समझ में आ रही है ना। चलिए इसमें लगाएंगे तो यहाँ पे हमें दिख रहा है सात है, तो डायरेक्ट सात से ही लगा दें। देखिए सात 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 दूनी चौदह, तो सात बार में पूरा पूरा ही लग गया, तो पूरा पूरा लग गया तो अंतिम भाजक हमें इक्कीस ही मिला। तो अंतिम भाजक ही हमारा HCF होता है, तो कितना आ गया इक्कीस, तो आंसर भी इक्कीस ही होगा बी वाला। कोई समस्या यहाँ तक नहीं है। चले हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे एक सौ सतासी, दो सौ तैंतीस और दो सौ उन्यासी को भाग देने पर प्रत्येक दशा में समान शेष बचे। अब यहाँ पर देखना एक लाइन है लास्ट में, प्रत्येक दशा में समान शेष बचे। तो जब भी इस प्रकार से आए ना समान शेष बचे, तो हमें किस प्रकार से सवाल करना है, तो इसको ध्यान देना होगा ना। बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे इन सभी को भाग दें, तो बड़ी से बड़ी संख्या से इन सभी में भाग दे रहा है, तो इसका मतलब क्या हमें निकालना है, क्या है HCF है। इतना तो हमें यहाँ से पता चल गया, लेकिन यहाँ पे लिखा है प्रत्येक दशा में समान शेष बचे। तो जब इस प्रकार से लिखा है तो आपको क्या करना है, तो यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या कितनी है दो सौ उन्यासी, इससे माइनस करना है इससे जस्ट छोटी संख्या दो सौ तैंतीस, समझिएगा ना, क्योंकि प्रत्येक दशा में समान शेष बचाना है। अब दो सौ तैंतीस लें तो इससे माइनस करना है इससे जस्ट छोटी संख्या, ठीक है। अब एक ही संख्या बची, इससे एक सौ सतासी, इससे क्या माइनस करें, तो जब इससे कोई छोटी नहीं है तो इसको सबसे बड़ी वाली से माइनस कर देंगे ना, इसको सबसे बड़ी वाली से माइनस कर देंगे। इतना समझ में आ गया। यहाँ पे घटाएंगे छः बचेंगे चार और कुछ नहीं छियालीस, यहाँ पे घटाएंगे तेरह में से और सात जाएंगे छः और बारह में से आ, कितने आठ जाएंगे चार, छियालीस। यहाँ पे घटाएंगे दो, सत्रह में से आठ जाएंगे, कितने बचेंगे सात और यहाँ पे दो, बानवे। अब हमारे पास संख्या आ गई छियालीस छियालीस बानवे। अब इन्हीं का क्या निकालना HCF, चूँकि समान शेष बचना इसलिए हमने सबसे बड़ी से उससे छोटी घटा दी, उससे छोटी से उससे छोटी घटा दी, सबसे छोटी बची इसको किस में से घटाएं, फिर इसमें से देखिए कोई घटाने वाली नहीं है तो फिर इसको हम सबसे बड़ी से घटा देते हैं। अब यहाँ पे दो एक जैसी संख्या देखें तो हम एक को ले लेते हैं ना, और बड़ी संख्या में भाग लगाएंगे, इन तीनों का HCF निकालना है ना।
तो छियालीस से इसमें भाग लगाएंगे एक बार, दो बार में जाएगा क्या? दो बार में ही देख लेते हैं, दो बार में पूरा ही चला जाएगा। छः दूनी बारह, असल एक, चार दूनी आठ एक नौ। देखिए दो बार में पूरा ही चला गया। अब पूरा चला गया, हमने एक सेम संख्या एक ही बार लेना, क्यों लेना? अंतिम भाजक छियालीस है, छियालीस से छियालीस में जाएंगे तब भी छियालीस ही आएगा अंतिम भाजक, इसलिए अंतिम भाजक यहाँ पे छियालीस, तो अंतिम भाजक हमारा HCF होता है। ठीक है, तो आंसर आ गया फोर्टी सिक्स, छियालीस। यहाँ तक कोई समस्या? हमेशा लैंग्वेज ध्यान रखना, समान शेष आए तो इस प्रकार से ही सॉल्व करना है। चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे तेरह सौ छप्पन, अठारह सौ अड़सठ, सत्ताईस सौ चौंसठ को भाग देने पर प्रत्येक दशा में कितना बचे? बारह शेष बचे। बड़ी से बड़ी संख्या जिससे इन सभी में भाग दें तो प्रत्येक दशा में कितना? बारह शेष बचे। तो इस कंडीशन में क्या निकालना है? HCF निकालना है, और प्रत्येक कंडीशन में बारह शेष बचे। तो जब भी HCF में शेष बचने की बात होती है इसको पहले ही घटा देते हैं संख्याओं से। तो तेरह सौ छप्पन से बारह घटाएंगे, अठारह सौ अड़सठ से बारह घटाएंगे, सत्ताईस सौ चौंसठ इससे भी बारह घटाएंगे। ठीक है, तो हमें कितना मिलेगा यहाँ पे? चार चार तीन एक, और यहाँ पे देखें तो छः पाँच आठ एक, यहाँ पे देखें तो दो पाँच सात दो। अब नई संख्या हमारे पास है तेरह सौ चवालीस, अठारह सौ छप्पन, सत्ताईस सौ बावन। अब इन्हीं का हमें HCF निकाल देना है ना, क्योंकि शेष तो हमने पहले ही माइनस कर दिया। तो सबसे बड़ी संख्या में आप लगाएं कि उससे जस्ट छोटी संख्या से भाग। अब तो आप HCF निकालना और अच्छे से सीख गए होंगे ना। एक ही बार जाएगा, कितना बचेगा? बारह से जाएंगे छः, और यहाँ पे चार बचेगा, चौदह में से पाँच जाएंगे नौ बचेंगे। ठीक है, यहाँ पे छः ही बचा था ना, ठीक है। यहाँ पे छः, सोलह में से आठ जाएंगे छः बचेंगे, छः सौ छियानवे, छः सौ छियानवे का अगेन भाजक में लगाएंगे तो छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, तीन ज़्यादा हो जाएंगे दो बार, छः दूनी बारह सलाई एक, नौ दूनी अठारह और एक उन्नीस, सलाई एक, छः दूनी बारह और एक तेरह, चार, पंद्रह में से नौ गए छः बचे, और यहाँ पे सात में से तीन गए चार बचे, चार सौ चौंसठ इसका भाग लगाएंगे इसमें। आ, दो बार में ज़्यादा होगा, एक ही बार लगाएंगे। ठीक है, दो बचे, यहाँ पे तीन बचे, यहाँ पे दो बचे, दो सौ बत्तीस, दो सौ बत्तीस का लगाएं, लगाते जाइए, सरल होता है इस तरीके का भाग लगाना। लगभग दो बार में जाएगा, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो दूनी चार। देखिए यहाँ पर आगा पूरा लग गया, पूरा लग गया तो अंतिम भाजक मिला यहाँ से दो सौ बत्तीस। लेकिन हमने सिर्फ दो संख्याओं का यहाँ पे उपयोग किया, एक इसका एक इसका, तो एक और बची है इसमें। और भाजक में देखें तो भाजक छोटा है, संख्या बड़ी है, तो बड़ी संख्या में भाजक से भाग लगा दें। दो सौ बत्तीस का इसमें लगाएंगे तो कितनी बार जाएगा, एक सौ चौंतीस से तो ज़्यादा ही है। तो यहाँ पे देखें आठ से लगाएं, आठ दूनी सोलह, जबकि यहाँ चाहिए छः से लगाएं, छः दूनी बारह, छः से लगा के देखते हैं, छः दूनी बारह हसलाई एक, छः दूनी छत्तीस अठारह और एक उन्नीस, हसलाई एक, छः दूनी बारह और एक तेरह। देखिए छः बार में भी ज़्यादा होगा, तो पाँच बार, पाँच दूनी दस, हसलाई एक, पाँच तीन पंद्रह और एक सोलह, हसलाई एक, पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, ग्यारह साठ, चार बचेंगे, चौदह में से छः जाएंगे, कितना है आठ, और यहाँ पे दो में से एक गया एक। अब एक सौ चौरासी बचे, इसका लगाएंगे दो सौ बत्तीस में, तो अठारह दूनी छत्तीस, दो बार तो ज़्यादा होगा, एक ही बार, एक सौ चौरासी, बारह से चार जाएंगे आठ, और यहाँ पे कितने बचे दो, बारह में से आठ जाएंगे चार, अड़तालीस। अड़तालीस का फिर किस में लगाएंगे, अगेन मैं यहाँ पे साइड में लिख दे रहा हूँ ना, अड़तालीस का अगेन लगाएंगे एक सौ चौरासी में, क्योंकि जब तक शेषफल शून्य नहीं बचता लगाते जाएंगे। तो चार बार लगा, चार चार सोलह, चार पाँच चार बार लगाते हैं, आठ चौके बत्तीस, ससलाई तीन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ मिस्टेक कर दी क्या हमने कहीं पे, क्योंकि चौंसठ, एक चौबीस, दो सौ छप्पन, दो सौ साठ, इनमें से कोई आंसर आना चाहिए, इससे छोटा नहीं जाना चाहिए, है ना, क्योंकि अड़तालीस से छोटा ही जा रहा है। चलिए देखते हैं पहले, यहाँ पे चार आठ बत्तीस सलाई तीन, चार चार सोलह और तीन, सोलह तीन कितने होंगे उन्नीस, ज़्यादा हो रहा है तीन बार में, तो आठ दून सोलह, आठ तीन चौबीस, सलाई दो, तो चार तीन बारह और दो चौदह, कितने बचे ज़ीरो, और यहाँ पे चार, कुछ नहीं चालीस। कुछ मिस्टेक हो गई है दोस्तों यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए मिस्टेक क्या हुई है, थोड़ा सा हम चेक कर लेते हैं।
छः में से दो जाएंगे, चार बचेंगे, और यहाँ पे पाँच से एक जाएगा चार, ठीक है, तेरह सौ चवालीस। इस संख्या हम देखें छः बचा पाँच, ठीक है, दो पाँच, ठीक है। संख्या तो हमने सही घटाई है क्योंकि बारह घटाना थी ना। इसके बाद हमें क्या करना, सबसे बड़ी संख्या कौन सी मिली हमें, सत्ताईस सौ बावन। इसमें भाग लगाएंगे कितना, अठारह सौ छप्पन से, तो एक बार में जाएगा, बारह में छः जाएंगे, छः बचेंगे, ठीक है। और यहाँ पे कितना बचेगा, यहाँ पे चार, चौदह, चौदह में से पाँच जाएंगे नौ, ठीक है। सोलह, सोलह में से आठ जाएंगे, देखिए यहाँ सोलह बचे, यहाँ पे आठ बचना आती है ना, यहाँ पे गलती हो गई, यहाँ पे हो गई तो पूरा ही गलत हो गया। यहाँ से यहाँ से भाग लगाएंगे। आपको समझ में आ गया सिर्फ इन संख्याओं का HCF निकालना। मैं बहुत सारे प्रश्न अभी आपको समझा भी चुका हूँ। अब आप इसको सॉल्व करें। देखिए चूँकि यहाँ से घटाने में गलती हो गई थी तो अब भाग हमारा पूरा ही गलत हो गया। तो अब आपको इसको इन संख्याओं का HCF निकालना है और जो आपका HCF आएगा वो आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी विद्यार्थी इसका HCF निकालेंगे और आंसर चार ऑप्शन में से नीचे कमेंट से मुझे ज़रूर बताएंगे, ठीक है। कुछ मेहनत आप भी कीजिए, जब तक आप मेहनत नहीं करेंगे आप परफेक्ट नहीं होंगे, ठीक है। और ऐसी गलतियाँ हो जाती हैं तो आपको भी कोशिश करना है कि गलतियाँ ना हो, ठीक है। माइनर गलती है लेकिन हमारा प्रश्न इससे पूरा गलत हो गया। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल देखिएगा, वह बड़ी से बड़ी संख्या कौन सी है जिससे नौ सौ चौंसठ, बारह सौ अड़तीस और चौदह सौ को विभक्त करने पर क्रमशः इकतालीस, इकतीस और इक्यावन शेष बचे। बात समझ में आ रही? बड़ी से बड़ी संख्या जिससे हम इन सभी में भाग दे रहे हैं तो कितना बच रहा है शेष, इकतालीस, इकतीस और इक्यावन। तो आपको इतना तो समझ में आ गया इससे कि HCF निकालते हैं इस तरीके के प्रश्न में, और जो शेषफल होता है इसको पहले ही माइनस कर देते हैं संख्याओं से। तो इसमें भाग देंगे तो इकतालीस शेष बचेगा, इकतालीस पहले ही माइनस कर दें तो बारह सौ अड़तीस में भाग देंगे उस बड़ी से बड़ी संख्या से तो इकतीस शेष बचेगा, माइनस कर दें इसको। चौदह सौ में भाग देंगे तो इक्यावन शेष बचेंगे, इसको माइनस कर दें। तो संख्या कितनी मिली आपको, तीन दो और यहाँ पर नौ सौ तेईस, यहाँ पे मिली सात ज़ीरो तो एक बारह सौ सात और यहाँ पे मिला एक, एक क्यों, दस में से एक जाएगा नौ, नौ में से पाँच जाएंगे चार और यहाँ पे तीन एक। आपके पास ये संख्या मिल गई, इनका HCF नहीं निकाल सकते आप, निकाल सकते हैं ना, तो मुझे निकालना है, आप निकाल लेंगे। चलिए मैं ही निकाल देता हूँ क्योंकि आप तो आलसी हैं, आप क्यों करेंगे, है ना।
बारह सौ सात से इसमें भाग देंगे, बाकी आपको करना चाहिए दोस्तों, है ना, एक बार में भाग जाएगा। हम मैं आपको इस तरीके से बता चुका हूँ, आप सीख गए होंगे ना। चार बचा, एक बचा, कुछ नहीं। एक सौ बयालीस से भाग लगाएंगे बारह सौ सात में, तो बारह सौ सात में भाग लगाएंगे, देखिए कितना आएगा। यहाँ पे चौदह से इसमें देखें लगभग कितनी बार जाएगा, चौदह अट्ठाईस, देखिए इसमें बारह सौ सात में लगाना है टोटल, है ना, चार अंक में। तो चार अंक में हम देखें यहाँ पे तो लगभग देखिए दस बार करें चौदह सौ बीस ज़्यादा होगा, है ना। नौ बार करके देखते हैं, नौ बार में कितना आएगा, नौ दूनी अठारह, असलाई एक, नौ चौके छत्तीस और एक सैंतीस, असलाई तीन, नौ एकम नौ और तीन, बारह सौ अठहत्तर ज़्यादा है, तो आठ बार जाएगा, ये क्लियर है, ठीक है। तो आठ दूनी सोलह, असलाई एक, आठ चौके बत्तीस और एक तैंतीस, सिलाई तीन, तो आठ एकम आठ और तीन कितने हो जाएंगे, दस ग्यारह। यहाँ पे एक बचा, दस से तीन जाएंगे सात बचेंगे, और यहाँ पे कुछ नहीं है ना, इकहत्तर, इकहत्तर का भाग लगाएंगे एक सौ बयालीस में, क्योंकि जितना शेष बचता है भाजक में लगाते हैं ना, हमने देखा तो कितने बार जाएगा यहाँ पे दो बार, दो और यहाँ पे चौदह, तो देखिए इकहत्तर से पूरा चला गया। अंतिम भाजक मिला इकहत्तर, दो संख्या हम ले चुके हैं इन दोनों को, एक ही संख्या बची है, तो इकहत्तर से उस संख्या में भाग जाएगा, एक बार में जाएगा, बानवे में लगाएं कितने बचेगा, एक दो और तीन, तो इसमें देखें तीन ही बार जा रहा है दोस्त, तीन तीन सात इक्कीस, पूरा पूरा लग गया, यानी कि अंतिम भाजक कितना मिला हमें इकहत्तर, तो इकहत्तर हमारा क्या होगा HCF। तो देखिए आंसर आ गया इकहत्तर। कोई समस्या है बाकी आप कर सकते थे इसके लिए। चलिए नेक्स्ट सवाल देखिए, और आज का हमारा लास्ट सवाल है, इससे आगे एक पार्ट और आएगा इस चैप्टर का, फिर हमारा नेक्स्ट जो चैप्टर है वो स्टार्ट होगा, ठीक है। देखिए मैं सारे टाइप के क्वेश्चन सॉल्व करा रहा हूँ एक एक करके, चूँकि वीडियो देखिए इसलिए आपको पार्ट ज़्यादा हो जाते हैं, चार से पाँच पार्ट, नंबर ऑफ क्वेश्चन भी ज़्यादा करा रहा हूँ, हर टाइप के प्रश्न करा रहा हूँ, जिससे कि आपका कोई प्रश्न ना रह जाए, है ना। तो ध्यान से देखना, आपके लिए वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होंगी, चालीस पचास मिनट से ज़्यादा तो होंगी ही नहीं, है ना, तीस पैंतीस मिनट की, लेकिन कंटेंट उसमें हमारा एक से डेढ़ घंटे दो घंटे के बराबर है। तो आप एक दिन में दो दो वीडियोस भी देख सकते हैं ना, जैसे पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो एक दिन में दो दो तीन तीन वीडियोस देखकर भी आप कवर कर सकते हैं। चलिए बाकी आपको रेगुलर रहना चाहिए, क्योंकि आप डे बाय डे जो चीज़ें सीखते हैं वो ज़्यादा बेहतर सीख पाते हैं। और हिंदी की वीडियोस भी कंप्लीट डली हुई है प्लेलिस्ट में, नीचे डिस्क्रिप्शन में सब कुछ डाल दूंगा, चेक कर लेना, है ना। तो हिंदी व्याकरण कंप्लीट पढ़ा दी, उसको भी पढ़ लेना, पटवारी में वो भी पूछा जाता है ना, panchayati raj और कंप्यूटर आगे आपके लिए पढ़ा देंगे। चलिए जल्दी से प्रश्न समझते हैं। किसी दूध वाले की एक टंकी में पचहत्तर लीटर और दूसरी टंकी में पैंतालीस लीटर दूध है, उस बड़े से बड़े बर्तन की माप क्या होगी। देखिए उस बड़े से बड़े बर्तन की माप क्या होगी पूछा है, जो दोनों टंकियों के दूध को पूरा पूरा माप सके। जब भी बड़े से बड़े बर्तन की माप की बात करें तो हमें निकालना है HCF, ठीक है। तो पिचहत्तर और पैंतालीस दो टंकी हैं, तो देखिए बस इन दोनों संख्याओं का आप HCF निकालना। पिचहत्तर में हम पैंतालीस का भाग लगाएंगे, एक बार जाएगा जीरो, यहाँ पे तीन बचा, फिर शेषफल का अगेन लगाएंगे पैंतालीस में, एक बार जाएगा कितना बचेगा पंद्रह, पंद्रह से फिर अगेन लगाएंगे, दो बार चला गया पूरा पूरा। तो यहाँ पे अंतिम भाजक कितना मिला पंद्रह। तो जो अंतिम भाजक है वही हमारा आंसर हो गया, यानी कि जो पंद्रह लीटर, यहाँ पे क्या उस बड़े से बड़े बर्तन की माप क्या होगी जो दोनों टंकी के दूध को पूरा पूरा माप सके, यानी कि पंद्रह लीटर का बर्तन होगा। तो देखिए यहाँ पे पूरा पूरा माप आएगा, पंद्रह पाँच पचहत्तर, यानी पाँच बर्तन में ये टंकी भर जाएगी और पंद्रह तीन पैंतालीस, यानी तीन बर्तन में दूसरी टंकी भर जाएगी। तो पूरा पूरा इसने नाप दिया ना, बिल्कुल दूध नहीं बचा। तो बस देखने में इस तरीके का प्रश्न लंबा होता है, बाकी देखिए कितना इजी प्रश्न है। तो आंसर है आपका पंद्रह। यहाँ तक कोई समस्या आई नहीं आई? चलिए इससे आगे के जो शेष प्रश्न रह गए हैं वो हम नेक्स्ट वीडियो में पूरे कवर कर लेंगे। तो नेक्स्ट में हमारा अध्याय कंप्लीट होगा। और आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और सभी विद्यार्थी कमेंट ज़रूर करें ताकि मैं आप जान पाऊँ कि आपको कहाँ पर दिक्कत आ रही है ना। तो जो भी आपका फीडबैक होता है कमेंट्स में ज़रूर बताया करें। और चैनल पर न्यू है जल्दी से चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।